मोदी सरकार की बड़ी जीत, सुप्रीम कोर्ट ने चारधाम परियोजना को दिखाई हरी झंडी। महाराष्ट्र में एक बार फिर से बुल रेस हो सकेगी। सुप्रीम कोर्ट ने वेस्ट बंगाल की पेगासस कमीशन पे लगाया रोक और गुजरात हाई कोर्ट अब करेगी मैरिटल रेप पे विचार। नमस्कार, मैं Bhadra Sinha.
और मैं Apoorva Mandhani और हम आपके सामने एक बार फिर CourtUncourt का ये एपिसोड लेके आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, इस शो पर हम आपको पिछले हफ्ते हुई बड़ी कोर्ट की खबरों के बारे में बताते हैं। इस हफ्ते हमारे पास आपके लिए जो सबसे पहली खबर है वो आ रही है सुप्रीम कोर्ट से। जैसे कि भद्रा ने बताया, आ, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मोदी सरकार के लिए एक बड़ी जीत आई है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड में 899 किलोमीटर लंबी चार धाम परियोजना का हिस्सा बनने वाली सड़कों की चौड़ाई 10 मीटर करने की अनुमति दे दी है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित जो हाई पावर्ड कमेटी थी उसकी जो पर्यावरण से जुड़ी जो चिंताएं उसने जताई थी उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय के साथ साथ सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को भी इस कमेटी की जो, जो, जो सिफारिशें थी उसको लागू करने का आदेश दिया है। इसके लिए कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के ही एक पूर्व जज जस्टिस ए के सीकरी की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की है जो कि सुप्रीम कोर्ट को इस पर रिपोर्ट देगी। अब आपको एक बैकग्राउंड इसका बता दूं अगर, तो ये जो चार धाम परियोजना है ये उत्तराखंड में दरअसल चार प्रमुख तीर्थों यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ को सड़क मार्ग से जोड़ने वाली एक बहुत ही एक तरह से एस्पिरेशन, महत्वाकांक्षी एक परियोजना है। अब 2018 में इस परियोजना को चुनौती दी गई एक एनजीओ द्वारा। ये जो एनजीओ है सिटीजन्स फॉर ग्रीन दून, इन्होंने कई पर्यावरण से जुड़ी चिंताएं जताई थी इस परियोजना को लेकर। उन्होंने कहा था कि इसकी वजह से कई पेड़ तोड़े जाएंगे, जो विस्फोट किए जाएंगे उसकी वजह से जो पहाड़ तोड़े जाएंगे और पहाड़ों का मलबा फेंका जाएगा। अब इसके चलते उसी साल सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी गठित की थी एक एनवायरमेंटलिस्ट रवि चोपड़ा की अध्यक्षता में, जिस कमेटी ने पिछले साल अपनी रिपोर्ट पेश की। लेकिन ये कमेटी भी एक तरह से जो रोड की चौड़ाई होनी चाहिए उस पर एक तरह से एक यूनानिमस जो डिसीजन होता है, एक सब साथ में आके एक डिसीजन नहीं दे पाए थे। कुछ का मानना था, चार मेरे ख्याल से लोगों का मानना था कमेटी में कि इसकी चौड़ाई साढ़े पाँच मीटर ही होनी चाहिए। कुछ का मानना था कि बारह मीटर, एक्चुअली इक्कीस सदस्यों का मानना चाह मानना था कि ये जो सड़कें हैं इनकी चौड़ाई दस बारह मीटर होनी चाहिए। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने लेकिन सितंबर 2020 में पिछले साल ये कहा था कि इन सड़कों की चौड़ाई साढ़े पाँच मीटर होनी चाहिए, जिसके बाद जो रक्षा मंत्रालय है वो कई सिक्योरिटी और देश की सिक्योरिटी से जुड़ी आ, जो चिंताएं हैं वो लेकर सुप्रीम कोर्ट के पास गया, ये कहते हुए कि इनकी चौड़ाई दस मीटर होनी चाहिए।
जी अपूर्वा, आपको याद होगा जब पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में अपना ऑर्डर सुनाया था, दरअसल उन्होंने जो साढ़े पांच मीटर की जो एक विड्थ थी रोड की, वो इसलिए फिक्स करी थी क्योंकि जो जो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय है उनका जो एक 2018 का गाइडलाइन था, उस गाइडलाइन के अंडर जो है सड़क की जो चौड़ाई जो हिली एरियाज में है वो साढ़े पांच मीटर ही होनी चाहिए। तो इसी गाइडलाइन को रखते हुए जो हाई पावर्ड कमेटी है रवि चोपड़ा जी की, उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी। माना कि जो कमेटी थी उसमें कुछ डिवीजन था विड्थ को लेके, मगर चूंकि जो ये गाइडलाइन थी और जो हाई पावर्ड कमेटी करी थी उन दोनों की रिकमेंडेशंस को मद्देनजर रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल सितंबर 2020 में जो है अपना ये ऑर्डर सुनाया था, निर्देश दिया था। मगर उसके बाद दिसंबर में ही रक्षा मंत्रालय ने एक अर्जी डाली जिसके तहत उन्होंने ये मांग उठाई कि ये जो सड़कें हैं, दरअसल इसमें एक तीन स्ट्रेचेस हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, वो दरअसल जो भारत और चीन सीमा है वहां तक सीधी जाती हैं। और उन्होंने अपनी अर्जी में ये ये डिमांड उठाई कि रक्षा सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए इन तीन स्ट्रेचेस को जो है इनको बढ़ने का जो है आदेश मिलना चाहिए। और उन्होंने उस दौरान जो भारत और चाइना के बीच में जो थोड़े बहुत स्कर्मिशेस हुए थे बॉर्डर पे, उसका भी ब्यौरा दिया और बोला कि ये चौड़ाई अगर ये ये जो सड़कें हैं ये अगर चौड़े हो जाएंगे तो जो ट्रूप्स के मूवमेंट है, आर्मी ट्रूप्स के मूवमेंट है, उनको लेके जो है भारत को कोई दिक्कतें नहीं आ, सहनी पड़ेंगी। तो इसी तरह की जो है दलीलें कोर्ट में रखी गई। इन दलील दलीलों के खिलाफ भी दलीलें आई। जो एनजीओ है उन्होंने बहुत ही जोर तोड़ से जो है पूरी अर्जी की जो है उसको अपोज किया कोर्ट में, मगर फिर भी रक्षा मंत्रालय की अर्जी को मानते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना सितंबर 2020 का जो ऑर्डर है उसमें बदलाव लाए और उसमें संशोधन लाते हुए ये बोला कि एक तरीके से कोर्ट को जो है पर्यावरण और सुरक्षा में एक जो एक बैलेंस स्ट्राइक होना चाहिए, मतलब कि जो एक नाजुक संतुलन है वो बनाए रखना चाहिए। और जो केंद्र सरकार ने यानी कि जो रक्षा मंत्री ने अपनी तरफ से जितनी दलीलें रखी हैं वो वाकई में जो है चिंताजनक है, क्योंकि जो उस वक्त जिस तरह की जो इंसिडेंट्स को रिपोर्ट किया गया था उन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए कोर्ट ने बोला कि ये जो तीन स्ट्रेचेस हैं इनकी जो है चौड़ाई बढ़नी चाहिए। और जैसा कि साथ साथ अपूर्वा ने बताया कि उसके साथ साथ ही कोर्ट ने जो है जस्टिस सीकरी पैनल की जो है घोषणा करी है और जो इस पैनल का कार्य है वो यही है कि जो पर्यावरण से जुड़ी हुई जो रिकमेंडेशंस थी हाई पावर्ड कमेटी को की जो सिफारिशें थी उनको जो है एक तरीके से लागू करना चाहिए। और उसके साथ साथ जो है कोर्ट ने जो अन्य मंत्रालय हैं जैसे रक्षा मंत्रालय हो गया या सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय हो गया या मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट हो गया, इन तीनों को बोला है कि वो जस्टिस सीकरी पैनल की जो है उनको असिस्टेंस देंगे और ये जरूर देखेंगे कि जितनी भी सिफारिशें दी गई हैं उस एरिया के पर्यावरण को बचाने के लिए उन सिफारिशों को लागू किया जाए।
आ, बिल्कुल, और अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही एक और निर्णय आया जिसके बारे में हम बात करेंगे। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र में बुल रेस की अनुमति दे दी। अब आपको बता दूं, 2014 में दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने जल्लीकट्टू, बुल रेस और बैलगाड़ी दौड़ को पूरी देश भर में इस पर प्रतिबंध लगा दिया था। कोर्ट का उस समय ये मानना था कि ये जो तीनों ही खेल हैं ये एक तरह से prevention of cruelty to animals act, जो कि जानवरों की के प्रति क्रूरता के खिलाफ एक कानून है, उसका उल्लंघन करते हैं। इसके बाद कर्नाटक और तमिलनाडु ने इस ये जो कानून है इसमें कई संशोधन लाए थे इन खेलों को अलाउ करने के लिए एक तरह से, और अब सुप्रीम कोर्ट ने इन्हीं संशोधनों का भी एक तरह से ब्यौरा देते हुए ये कहा है कि महाराष्ट्र में भी इस वजह से बुल रेस को अनुमति मिलनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि जो संशोधन लाए हुए थे उसको महाराष्ट्र में भी एक तरह से फॉलो किया जाएगा।
जी, इसमें दरअसल अपूर्वा खास बात यह है कि जो संशोधन तमिलनाडु और कर्नाटका लाए थे वो संशोधन जो है वो एक तरीके से उनको चुनौती दी गई है जो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और 2018 से पेंडिंग है, तो लगभग तीन साल से ज्यादा हो गया है इस बात को।
हम्म
मगर चुनौती दी गई थी मगर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ स्टे का ऑर्डर नहीं दिया था। तो इसका मतलब ये है कि जो कर्नाटका और तमिलनाडु में, तमिलनाडु जैसी जो जगहें हैं वहां पे ये बुल रेसिंग चल रही है, मतलब कि जो जल्लीकट्टू वहां पे फेस्टिवल जो सेलिब्रेट किया जाता है वो अभी भी हो रहा है। तो उसी का तर्क देते हुए सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है उन्होंने ये बोला कि भाई ये एक देश है, एक दौड़ है, तो हमें एक रूपता रखनी बहुत जरूरी है। तो इसीलिए जो है महाराष्ट्र में भी अब हम ये नहीं कह सकते कि बुल रेसिंग अलाउ नहीं करनी चाहिए। तो उन्होंने इस चीज की भी जो है बात करी कि भाई एक नियम होना पूरे देश में जो है एक नियम होना जरूरी है एक स्पोर्ट के लिए। तो और उसको चलते हुए उन्होंने ये बोला कि अन्य अन्य राज्य में जो है अलग अलग आप रूल्स फॉलो नहीं कर सकते। माना कि सुप्रीम कोर्ट में आ, उन रूल्स को चुनौती दी गई है, मगर सुप्रीम कोर्ट में मैटर पेंडिंग है और जब तक ये मैटर पेंडिंग है तब तक पूरे देश में एक ही तरीके का जो रूल है वो लागू होगा। जो आ, कुछ याचिकाकर्ताएं थी जिन्होंने इस पे जो है ऑपोजिशन कोर्ट में आ, अपना जो है तर्क दिया ऑपोजिशन में, मगर उसको ना मानते हुए कोर्ट ने बोला कि हम अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग कानून नहीं रख सकते रख सकते हैं। अगर बुल रेसिंग तमिलनाडु कर्नाटका में हो सकती है तो बुल रेसिंग महाराष्ट्र में भी हो सकती है। तो मानने वाली बात यह है अपूर्वा कि अब महाराष्ट्र में चार साल के बाद दोबारा से जो है बुल रेसिंग जो है होगी। और हम सब जानते हैं कि हमारे ये ट्रेडिशन में है, हमारे देश के जो अन्य अन्य राज्य हैं उनका एक ट्रेडिशन का पार्ट है, तो उसका भी ब्यौरा देते हुए कोर्ट ने जो है अब इस रेस को की अनुमति दे दी है।
बिल्कुल, और तीसरी खबर भी सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। मेरे ख्याल में छुट्टियों से पहले सुप्रीम कोर्ट काफ़ी बिजी रहा है इस हफ्ते।
तीसरी खबर जो है वो है पेगासस मामले से जुड़ी हुई। दरअसल हम जानते हैं कि जुलाई में ये जो पूरा पेगासस जासूसी कांड है ये सामने आया था। इसके बाद वेस्ट बंगाल सरकार ने एक कमेटी गठित की थी पूर्व सुप्रीम कोर्ट जज जस्टिस एम बी लोकुर की अध्यक्षता में। इसके बारे में हमने आपको पिछले कुछ एपिसोड्स में बताया भी है। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस हफ्ते इनफैक्ट फ्राइडे को सुबह सुबह कोर्ट ने इस कमेटी पर रोक लगा दी है। आपको बता दूं कि इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट द्वारा भी एक सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस आर वी रविंद्रन की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट ने भी एक कमेटी गठित की हुई है पेगासस मामले में जांच करने के लिए। अब पिछली हियरिंग में अगस्त में सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मुद्दा सामने आया था। एक एनजीओ ने दरअसल ये बंगाल सरकार की कमेटी को चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक नहीं लगाई थी, लेकिन एक तरह का मौखिक आश्वासन दिया गया था सुप्रीम कोर्ट को जब हियरिंग चल रही थी, ये कहते हुए कि इस कमेटी में कुछ ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि एक तरह से दो तरह की जांच साथ साथ नहीं चल सकती है।
बिल्कुल।
लेकिन अब हियरिंग में, जैसे भद्रा आपको आगे बताएंगे, हियरिंग में जो उन्होंने अटेंड भी की, हियरिंग में कोर्ट ने एक तरह से नाराज़गी जताई ये कहते ये देखते हुए कि जो ये कमेटी है इसका काम शुरू हो गया है।
जी, दरअसल ये जो एनजीओ है global village foundation charitable trust, इनकी तरफ से सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे पेश हुए थे और उन्होंने जो जस्टिस एमबी लोकुर कमीशन की जो प्रोसीडिंग्स हैं उसको चुनौती दी। और ख़ास बात यह है अपूर्वा कि वेस्ट बंगाल की तरफ से जो है अभिषेक मनु सिंघवी भी मौजूद थे, जो एक सीनियर एडवोकेट हैं। और हेयरिंग के दौरान जब chief justice of India N V Ramana ने उनसे सवाल पूछा और उनको जो है बात याद दिलाई कि भाई आपने ही कोर्ट में पिछली बार हमें ये बोला था कि इस कमीशन, ये जो कमीशन है ये इसमें आगे कोई कार्रवाई नहीं करेगा, तो अब क्या हो गया, अचानक से इसमें जो है इंक्वायरी क्यों शुरू हो गई? तो उसके जवाब में जो है सिंघवी ने ये बोला कि भाई हमारा मतलब कि यानी कि वेस्ट बंगाल सरकार का जो है जस्टिस लोकुर कमीशन पे कोई नियंत्रण नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है। और इसी इसी को कहते हुए जो है सिंघवी साहब ने एक तरीके से कोर्ट से ही आदेश मांगा कि भाई आप जो भी आदेश देंगे हम कमीशन को बताएंगे और उसी हिसाब से कमीशन इसमें या तो कार्रवाई करेगा या नहीं करेगा। तो उनकी इस आर्ग्यूमेंट को, उनकी इस प्रेयर को सुनते हुए जो है बेंच ने जो है एक स्टे का ऑर्डर दे दिया। अब इसमें खास बात यह है अपूर्वा कि जस्टिस एमबी लोकुर ने दरअसल इसमें प्रोसीडिंग्स शुरू कर दी थी। उन्होंने कुछ लोगों को नोटिस भी जारी किए थे और कुछ लोग जो हैं उन्होंने ऑनलाइन मतलब कि वर्चुअल हियरिंग के थ्रू अपने स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड करवाए थे। तो इसमें कुछ काफी हद तक तो नहीं, कुछ हद तक काम जरूर शुरू हो गया था, मगर अब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद अब इसमें कोई कार्यवाही नहीं होगी।
चलिए आखिरी खबर हमारे पास जो आपके लिए है वो गुजरात हाई कोर्ट से आ रही है। दरअसल गुजरात हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया है मैरिटल रेप का जो आ, हमारे कानून में प्रोविज़न है उसको चुनौती दे, एक पिटिशन ने चुनौती दी है और उस पर गुजरात हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किया। तो आपको बता दूं, जो सेक्शन 375 का एक्सेप्शन है, दूसरा एक्सेप्शन, उसको चुनौती दी गई है। सेक्शन 375 इंडियन पीनल कोड का ये बोलता है कि रेप ऑफ कोर्स एक अपराध है और इसका, लेकिन इसका जो सेकंड प्रोविज़न है वो एक तरह से काफ़ी कंट्रोवर्शियल, विवादास्पद रहा है काफ़ी समय से। ये ये कहता है कि अगर एक पति अपनी पत्नी पंद्रह साल से ऊपर की उम्र की पत्नी का रेप करता है तो वो रेप नहीं माना जाएगा, जो कि मैरिटल रेप है। अब एक पिटिशन ने गुजरात हाई कोर्ट के सामने इस प्रोविज़न को, इस एक्सेप्शन को चुनौती दी है और इस पर गुजरात हाई कोर्ट ने नोटिस जारी जारी किया।
जी, और जो ये अर्जी आई है अपूर्वा, उसमें दरअसल याचिकाकर्ता ने ये बोला है कि जो छूट दो है, जो थ्री थ्री सेवेंटी फाइव सेक्शन का जो एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन टू, वो दरअसल महिला की शारीरिक निजता के मौलिक अधिकार को उसके पति की मर्जी के अधीन बनाती है। मतलब कि जो एक वुमन का जो एक फंडामेंटल राइट है, उसकी आ, जो ऑटोनॉमी है अपनी बॉडी पे, मतलब कि अपने आप पे, एक तरीके से उस फंडामेंटल राइट का वो वायलेशन है। और दूसरी बात उन्होंने ये भी बोली कि जो भारतीय संविधान के साथ असंगत है, जो महिलाओं को पुरुषों के समान मानता है और विवाह को दो समान लोगों के बीच यूनियन के रूप में मानता है। तो जो ये हमारा एक संवैधानिक अधिकार है राइट टू इक्वालिटी का, जहां पे आ, आ, जो आ, महिला और पुरुष एक तरीके से एक एक समान माने जाते हैं, तो ये जो लॉ है इस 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 प्रोविजन को भी एक तरीके से वायलेट करता है। और इन्हीं दो बातों को कोर्ट के सामने रखा गया है इस याचिका के द्वारा। तो एक बहुत ही छोटा सा ऑर्डर है, मैं बस उस जो चार पांच लाइन है उस ऑर्डर में वो ही पढ़ देती हूँ। तो कोर्ट ने इस पे नोटिस इशू करते हुए, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को नोटिस इशू करते हुए ये बोला है कि यही समय है जब एक रिट कोर्ट ये विचार करे कि भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ पचहत्तर का अपवाद दो स्पष्ट रूप से मनमाना कहा जा सकता है और एक महिला के यौन स्वायत्तता के मौलिक अधिकार को उसके पति की इच्छा के अधीन बनाता है। तो जहां तक जो मैरिटल रेप का सवाल है अपूर्वा, हमें पता है कि ये इसमें बहुत ही विवाद पहले से जो है छिड़ चुका है, डिबेट बहुत होता है, मगर कोर्ट में शायद ये दूसरी बार जो है मुद्दा उठाया गया है। इसके पहले दिल्ली हाई कोर्ट में जो है ये मुद्दा उठाया गया था और दिल्ली हाई कोर्ट में भी ये मुद्दा अभी चल रहा है, इस पे कोई फैसला आया नहीं है। अब देखने वाली बात यह है कि गुजरात हाई कोर्ट इस इस मामले को आगे कैसे लेके जाता है और क्या ये मामला कभी ना कभी सुप्रीम कोर्ट पहुंचेगा या नहीं।
मेरे ख्याल में इसकी हियरिंग भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी भद्रा। और अपने दर्शकों को बता दूं कि गुजरात हाई कोर्ट की कुछ बेंचेस अपनी जो हियरिंग्स हैं वो यूट्यूब पे भी टेलीकास्ट करती हैं, तो अगर हो पाए और अगर ऐसी बेंच के सामने ये मुद्दा आए तो आप उसे देखने की ज़रूर कोशिश करिएगा। मेरे ख्याल में काफ़ी इंटरेस्टिंग हियरिंग और आर्ग्यूमेंट्स हो सकती हैं मुद्दे में।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उसमें देखने वाली बात यह है कि जो केंद्र सरकार है इस मामले में क्या अपना विचार रखती है।
हम्म।
जी, तो आज के लिए काफी है अपूर्वा,
बिल्कुल, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।